नमस्कार, आप देख रहे हैं SAMRIDHI NEWS CHANNEL और मैं हूं अशोक तिवारी। इस वक्त अभी हम अ, हरपुर पंचायत में हैं और हम आपको बताना चाहेंगे कि अ, गड़हनी प्रखंड के अंतर्गत हरपुर पंचायत अपने आप में काफ़ी सुदृढ़ पंचायत है और काफ़ी बुद्धिजीवी लोगों का पंचायत है। और इस वक्त हमारे बीच मौजूद है प्रीतम यादव जी। मैं आपको बताना चाहूँगा कि इनकी माताजी प्रेमी देवी ने अ, यहाँ की नवनिर्वाचित मुखिया पद से अपना चुनाव जीता है और नवनिर्वाचित मुखिया बनी है। इस हरपुर पंचायत के लिए मैं आपको बताऊं कि जिस तरह से लड़ाई थी, ज़बरदस्त तरीके की लड़ाई थी और इस लड़ाई में भी इन लोगों ने अपनी ईमानदारी और कर्मठता के बदौलत चुनाव को निकाला। हमारे बीच प्रीतम यादव जी हैं जो कि मुखिया प्रतिनिधि के तौर पे हैं। आइए इनसे जानते हैं क्या बताना चाहेंगे। अ, सबसे पहले स्वागत है, तमाम दर्शक आपको देख रहे हैं, जानना चाहेंगे कि जिस तरह की जीत हासिल हुई, निश्चित तौर से एक बहुत बड़ी जीत कही जा सकती है, क्या कहना चाहेंगे आप?
पहले तो हम हरपुर पंचायत की जनता को धन्यवाद देना चाहते हैं इतना दुलार प्रसार आशीर्वाद देने के लिए।
जीत का श्रेय किसको देना चाहेंगे?
जीत के श्रेय पूरी हरपुर पंचायत की जनता को धन्यवाद देना चाहता हूँ।
अच्छा प्रीतम बाबू, जानना चाहेंगे चूंकि जिस तरह का अ, चुनावी मैदान में जिस तरह की लड़ाई थी, क्या लग रहा था चुनाव अ, इसमें लड़ाई था या फिर चुनाव आपके हक में निकल रहा था, पहले से जानकारी थी आपको?
नहीं नहीं, पहले से जनता का इतना सपोर्ट था, आशीर्वाद था और मुखिया का मतलब कि बहुत शिकायत था, वो कुछ विकास का काम किए थे नहीं, और जनता का आशीर्वाद था और हमको पूर्ण विश्वास था कि हम चुनाव जीतेंगे। हमको ये कभी भी महसूस नहीं हुआ प्रचार जो भी कि थोड़ा सा महसूस नहीं हुआ, इतना आशीर्वाद मिल रहा था हमको, नहीं कभी दिल नहीं टूटा हमको।
बहुत बहुत सारा बहुत बहुत सारे मुद्दे पे आपने चुनाव लड़ा था, बहुत सारी अ, योजनाएं आपने प्लानिंग किया था कि ये काम करना है और यहाँ की जनता ने आप पे अपना विश्वास जताया, आपकी माताजी प्रेमी देवी को यहाँ का मुखिया बनाया। अब एक बहुत बड़ी जवाबदेही और जिम्मेदारी आपके कंधे पे आ गई, चूँकि मुखिया प्रतिनिधि होने के नाते और मुखिया पुत्र होने के नाते आपकी जवाबदेही और जिम्मेदारी बनती है कि अपने हरपुर पंचायत में वो तमाम समस्याएं जो पुराने मुखिया के द्वारा क्रिएट की गई थी उसको समाधान करना। जैसे कि आपने बताया कि बहुत सारी समस्याएं क्रिएट हुई थी, तो क्या आपने सोचा है आगामी आपका पहला विकास का मुद्दा क्या रहेगा, क्या क्या करेंगे
विकास का मुद्दा यही है कि पहले शिक्षा की ओर ध्यान देना है, नली गली और वृद्धा पेंशन, इंदिरा आवास, जो भी काम है विकास काम हम पूरा करेंगे,
वो जितने भी बाधित कार्य हैं
सब सब पूरा करेंगे।
तो आपने देखा हमारी बात हो रही थी प्रीतम यादव से और इनकी अ, माताजी प्रेमी देवी ने हरपुर पंचायत में चुनाव जीता है, नवनिर्वाचित मुखिया है और एक मुखिया प्रतिनिधि होने के नाते जैसे अ, प्रीतम यादव ने अपनी बातों को रखा कि पुराने मुखिया से लोग परेशान थे, अ, चूँकि काम नहीं हो रहा था, वो कहीं ना कहीं अपने दूसरे कार्यों में इन्वॉल्व थे, ठेकेदारी वगैरह करा रहे थे, लोगों को विकास चाहिए और यदि जनता आपको जनप्रतिनिधि चुनती है तो कहीं ना कहीं जनता को ये उम्मीद रहती है कि हमारे मुखिया हमारे पंचायत का विकास करेंगे, हमारे पंचायत में जितनी भी समस्याएं हैं उस समस्याओं का समाधान करेंगे। लेकिन इस तरह का हो नहीं रहा था, लोगों में नाराज़गी दिख रही थी और उस नाराज़गी को ख़त्म करने के लिए लोगों ने एक दृढ़ संकल्पित फैसला लिया और प्रेमी देवी को मुखिया बनाया। और प्रीतम यादव हमारे बीच हैं और इनका कहना है कि तमाम वो परेशानियां जिस मुद्दे पे हमने चुनाव लड़ा था कि हमें तमाम जितने भी राशन की राशन की बात कर लिया जाए या शिक्षा की बात कर लिया जाए या फिर नल जल की बात कर लिया जाए या नली गली की बात की जाए तो तमाम समस्याओं का समाधान करना था, ये मेरा लक्ष्य था और यहाँ के लोगों ने मुझे जिताया। तो ये तमाम मुद्दे पे हम काम करेंगे और तमाम लक्ष्यों पे काम करेंगे। तो जैसे कि मैं लगातार कहते आ रहा हूँ कि परिवर्तन की लहर है और पूरे प्रखंड में परिवर्तन हो रहे हैं। गड़हनी की ही बात ना की जाए, पूरे भोजपुर ज़िले के तमाम प्रखंडों में परिवर्तन की लहर है और नए नए चेहरे को लोगों ने जगह दिया है। ये आम आम जनता लोगों को करारा जवाब दिया है कि यदि आपको भ्रम है कि हम मुखिया बन गए तो बहुत बड़ा पद मिल गया, विधायक बन गए तो बहुत बड़ा हो गए और सांसद बन गए तो बहुत बड़ा हो गए, तो ये भ्रम अपने अंदर से हटा देना है। चूँकि जनता सर्वोपरि होती है, जनता जिसको चाहती है हीरो बना देती है और जिसको चाहती है हीरो से ज़ीरो बना देती है। तो ये लोगों ने आपको मुखिया बनाया तो आपने ये सोच लिया, ये अहम हो गया आपके अंदर कि मैं बहुत बड़ा हो गया, तो ये गलतफहमी नहीं पालनी चाहिए। और यही गलतफहमी का देन है कि वहाँ जी ये होना भी नहीं चाहिए,
ये होना भी नहीं चाहिए। ये होना भी नहीं चाहिए। और मुखिया तो हम नहीं, मुखिया हमारी सारी जनता है।
सारी जनता है।
जी।
तो देख सकते हैं प्रीतम यादव जी ने जिस तरह का अपने विचार का उजागर किया कि पूरी जनता मालिक होती है, जनता मुखिया होती है, हम लोग को तो एक कार्यभार सौंपा जाता है कि आपको ये काम करना चाहिए। तो तमाम जनता के जितने भी लोग हैं तो ये तमाम लोगों ने मुखिया बनाया और मुखिया बना के ये बताया कि हम जिसको चाहे मुखिया बना सकते हैं। और इनका ईमानदारी, इनकी कर्मठता शुरू से ही रही है। और हालांकि मैं बता दूं कि युवाओं के नेता रहे हैं प्रीतम यादव, हर किसी के साथ मिलने का जो इनका तरीका रहता है, इनके व्यवहार से लोग प्रसन्न रहते हैं और उसी का देन है कि आज इनकी माताजी को लोगों ने मुखिया बनाया। इस वक्त तमाम लोग आपको चैनल पर देख रहे हैं, मैसेज क्या देना चाहेंगे?
मैं इसे सबको धन्यवाद देना चाहता हूँ। सबको दिल से प्रणाम, धन्यवाद।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी। और इसी तरह आप पूरे हरपुर पंचायत को अच्छा पंचायत बनाइए, सुदृढ़ पंचायत तो है ही पहले से, और इसको आदर्श पंचायत बनाइए ताकि लोग कहे कि नहीं, गड़हनी प्रखंड में भोजपुर जिले के अंतर्गत गड़हनी प्रखंड का कोई पंचायत है, हरपुर पंचायत, तो एक हाईटेक पंचायत है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
इस तरह आपसे उम्मीद की जा सकती है, चूँकि आप युवा हैं और आपकी माताजी मुखिया है तो नेतृत्वकर्ता तो आप ही रहेंगे, तो निश्चित तौर से विकास की गंगा बहेगी। तो इसी जी विकास होगा।
जी जी विकास होगा। विकास होगा, पूरा होगा।
तो इसी तरह आप तमाम विकास की खबरों को देखते रहिए। गड़हनी प्रखंड के हरपुर पंचायत समेत तमाम खबरों को हम आपको दिखाएंगे। देखते रहिए SAMRIDHI NEWS CHANNEL पर। कैमरा पर्सन अमित के साथ मैं अशोक तिवारी।